Vande Mataram to all of you and my dear students and viewers and all total subscribers. आपका हमारे channel English Study with R N में स्वागत है। आपको पता है कि मैं पढ़ा रही हूँ, यानी कि हम पढ़ रहे हैं, हम सभी पढ़ रहे हैं वॉइस। वॉइस में हमने आपको बहुत कुछ बताया। तो आप, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए ताकि हमारा न्यू नोटिफिकेशन मिलता रहे। और सबसे बड़ी बात है कि कोई भी व्यक्ति यदि आपके सामने कुछ लेके आ रहा है तो आपको ही कुछ देने आ रहा है। ज्ञान कभी परिपूर्ण नहीं होता है। मानती हूँ आपके पास बहुत नॉलेज होगा, लेकिन आपके सामने यदि कोई टाइम वेस्ट कर रहा है, कोई आपको बताने आ रहा है, कोई पढ़ाने आता है, तो हर एक व्यक्ति के पास कुछ न कुछ नया होता है। तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखेंगे, कुछ नयापन आपको जरूर मिलेगा। बहुत सारे मॉडल्स, अ, भी पढ़े होंगे आप, उनकी पैसिव भी पढ़े होंगे, जानकारी भी होगी आपको, लेकिन हमारे अंदर हमने आपको क्या नया बताया है उस चीज़ को जानने के लिए, उसी चीज़ को जानने के लिए आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिए और सबका एनालिसिस करिए। एनालिसिस करने के बाद आपको जो भी अच्छा लगे उसको पेन कॉपी पे लिख लीजिए और अपने माइंड में बैठा लीजिए। तो सबसे बड़ी आपसे यही हमारी, अ, प्रार्थना है कि हम टीचर्स हैं, हमारा काम है देना, हमारे पास जितना नॉलेज है उस नॉलेज को आप तक पहुंचाना और उसका प्रयोग आप किस तरह करते हैं आप पर डिपेंड करता है। तो हम तो आपसे रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं कि जो कुछ भी हम बताने आ रहे हैं, जो भी पढ़ाने आ रहे हैं, तो उसको मन लगा करके पढ़ने का प्रयास करिए। और फालतू टाइम जो हमारा ये लॉकडाउन का चल रहा है, बोर हो रहे हैं, उस बोरियत में आप नए से नए हर एक का सीखने का प्रयास करिए और जो नया मिले सीखते जाइए। तो इसी शब्दों के साथ आप हमारे वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, कुछ न कुछ जरूर नया पाएंगे, ये हमारा आपसे प्रॉमिस है। तो आज हम आपको बता रहे हैं वॉइस। वॉइस तो बहुत सारे पार्ट हमने पास सात आठ पार्ट बता दिए हैं, लेकिन सबके हमने बताया था कि सबके अलग-अलग रूल्स हैं, अलग-अलग कॉन्सेप्ट हैं, अलग-अलग नियम हैं, उन्हीं चीज़ को आज हम आपके सामने जो लेके आए हैं वो passive voice है मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब्स की। वो मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब्स की पैसिव है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सभी कंपटीशन एग्जाम के लिए है, जिसको आप ध्यानपूर्वक देखेंगे, सुनेंगे और समझने का प्रयास करेंगे। और यदि कुछ आपसे बन रहा है तो हमें भी भाई कमेंट बता सकते हैं, यदि पूछना चाहते हैं तो हमसे पूछ सकते हैं, हमारा तो काम ही है कुछ न कुछ नॉलेज लेना और देना। तो हम चल रहे हैं, देखिए मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब्स में चल रहे हैं, तो आप भी जानते हैं कि मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब्स जो होती हैं कुछ का प्रयोग प्रेजेंट और फ्यूचर में किया जाता है और कुछ का पास्ट में किया जाता है। कुछ का प्रेजेंट और फ्यूचर के रूप में किया जाता है और कुछ का पास्ट के रूप में किया जाता है। तो अभी हम आपको बता रहे हैं passive voice for present and future modals.
Passive voice for present and future modals. तो प्रेजेंट और फ्यूचर में कौन से मॉडल यूज किए जाते हैं वो बताना, फिर उनका स्ट्रक्चर बताना और उनका पैसिव बताना। तो चलते हैं हम एक कदम आगे। तो बच्चों चलते हैं हम, देखिए आप देखेंगे कि कौन से मॉडल फ्यूचर और प्रेजेंट में यूज किए जाते हैं, उनकी पैसिव कैसी बननी है। तो सबसे पहले हम एक्टिव जानेंगे। एक्टिव मॉडल, किसी सेंटेंस में मॉडल का यूज कैसे किया जाना है। तो एक सेंटेंस देखेंगे आप, एक ये सेंटेंस देखेंगे, he can speak English. He can speak English, यहाँ पे जो कैन लगा हुआ है ये मॉडल एक्सिलरी वर्ब्स है, ये मॉडल एक्सिलरी वर्ब्स है, यहाँ पे इसका प्रयोग किया गया है। तो आप इसको देखेंगे ये क्या है, मॉडल। अब हमें इसे बनाना है इसका पैसिव। तो पैसिव बनाने के लिए हम सबसे पहले जैसा अफर्मेटिव सेंटेंस का बनाते थे, जो हमारा सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट होता है उसको सब्जेक्ट बनाएंगे, फिर उसके अकॉर्डिंग हम आ, आ, क्या लगा लगाया करते थे, एक्सिलरी वर्ब्स लगाया करते थे। बट इसमें हमारा एक्सिलरी वर्ब्स ऑलरेडी लगा है, उसी के साथ में उसी के साथ में हम यहाँ पे बी लगा देंगे, यहाँ पे प्लस बी का यूज कर लेंगे। तो सबसे पहले ऑब्जेक्ट टू सब्जेक्ट हो जाएगा, फिर मॉडल एक्सिलरी वर्ब्स जो भी लगा होगा वो रहेगा, उसमें कोई चेंजिंग नहीं होगी, उसके साथ में बी अप्लाई करेंगे। यानी कि आप कॉन्सेप्ट यहाँ पे बैठा लीजिए, modal auxiliary verbs plus be, modal auxiliary verbs plus be, B E, be लगाएंगे, फिर मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म रहेगा, मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाएंगे और बाई का यूज करके हम ऐसा यूज करेंगे। हम थोड़ा पॉज करो थोड़ा सा। तो ये ये हमारा स्ट्रक्चर बन गया। अब जब आपको स्ट्रक्चर समझ में आ गया है तो इसमें आपको may, might, can, must, should और टू का प्रयोग ये फ्यूचर और प्रेजेंट के रूप में करना है। इनका निगेटिव भी होता है और इनका इंट्रोगेटिव भी होता है। तो इसी सेंटेंस का मैं निगेटिव और इंट्रोगेटिव बता दूंगी, बाकी के मॉडल का आप पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट बैठा लेंगे तो समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले चलते हैं, ये active voice है तो इसका पैसिव हम जब बनाएंगे तो इसका पैसिव passive voice में जब हम कन्वर्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा, लिया हमने इंग्लिश, इंग्लिश को बनाया, English can be, can be. अब स्पीक का थर्ड फॉर्म क्या, ये एक्सिलरी वर्ब्स, एक्सिलरी जो मॉडल एक्सिलरी वर्ब से कैन और उसके साथ में बी का यूज। फिर अब English can be spoken, spoken by, by he का हिम, ठीक, ये यूज किया गया आपका। तो आपको यहाँ पे, यहाँ पे आपको सिर्फ मॉडल, जो भी मॉडल रहेगा उसी मॉडल के साथ में चेंज करना है। जैसे यू मस्ट, एक और ले लेते हैं हम, B number, you must, learn this lesson. ठीक, यहाँ पे क्या आ गया हमारा? मस्ट। मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब्स क्या आया? ये मस्ट, मस्ट आया ना। अब इसको हमें चेंज करना है किसमें? पैसिव में चेंज करना है। तो पैसिव में चेंज करने के लिए वही रूल, तो दिस लेसन, ये passive voice में जाएंगे, passive voice में this lesson, this lesson must be, must be, इसका third form learn by, by you का यू ही। वेरी सिंपल, वेरी सिंपल, कोई भी चेंजिंग बहुत ज़्यादा हमें नहीं करना है, बस मॉडल के साथ में मॉडल प्लस बी का यूज करना है। बार बार बता रही हूँ, मॉडल के साथ में आपको मॉडल प्लस बी का यूज करना है। तो ये क्या किस टेंस का हो गया आपका? ये हो गया है, ये आपका हुआ अफर्मेटिव सेंटेंस का। इसी प्रकार से हम आपको निगेटिव यहीं पे जस्ट बता देते हैं, इन्हीं सेंटेंसेस में निगेटिव कैसे बनाना है। तो निगेटिव बनाने के लिए आपको भी, निगेटिव बनाने के लिए जैसे कैन नॉट बी हो जाएगा, कैन नॉट बी, ठीक, कैन नॉट बी का use, he can not speak English. चलते हैं हम इसको थोड़ा सा इरेज करके बता देते हैं। She should, should not pluck green plants, green plants, ठीक, she should not pluck green plants. हरे पौधे तोड़ देते, उखाड़ देते हैं, ऐसा तो नहीं उखाड़ना चाहिए। तो इसका निगेटिव बनाने के लिए रूल हमारा स्ट्रक्चर वही रहेगा। क्या रहना है स्ट्रक्चर आपका? स्ट्रक्चर वही है कि हम ऑब्जेक्ट टू सब्जेक्ट करेंगे, ऑब्जेक्ट टू सब्जेक्ट करेंगे, फिर वही modal auxiliary, modal auxiliary verbs, ठीक, M A V, modal auxiliary verbs plus not plus be, फिर वही चीज आ जाएगा एम भी का थर्ड फॉर्म प्लस बाय और फिर object, subject to object, subject to object. ये जो कॉन्सेप्ट हम आपको देते हैं, एक सरल सिंपल सा बना के देते हैं, इसको आप विशेष रूप से ध्यान देते जाएंगे। अब इसका हमें पैसिव बनाना है, इसका जब पैसिव बनाना है तो क्या करेंगे, green plants, green plants should not, should not be, be plucked by her, plucked by her. ठीक, ये बन गया आपका, ये आपका हो गया कौन सा सेंटेंस हो गया, ये निगेटिव सेंटेंस, ये निगेटिव फॉर्म में हो गया। अब इसी का हम इंट्रोगेटिव बता देते हैं, हर एक का तो बताएंगे, बहुत बड़ा पी-, बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा, आपको समझना है कैसे यूज करना है, इसलिए हमने अफर्मेटिव, निगेटिव और इंट्रोगेटिव के बारे में बता रही हूँ। तो अब इंट्रोगेटिव में चलते हैं। इंट्रोगेटिव सेंटेंस के लिए हमने ले लिया can you lift this box question mark. Can you lift this box, किस टेंस में है ये? मॉडल ऑक्सिलरी लगा है बट ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस में है। तो इंट्रोगेटिव सेंटेंस का रूल आपका सिंपल ही चलना है, कैन को पहले लगा, लगाए रहना है कि कैन, जैसे हमने बताया सिंपल में, सिंपल सेंटेंसेस में जिस तरह से कैन पहले लगा, अ, जिस तरह से ऑक्सिलरी वर्ब्स को पहले लगा करके फिर उस टेंस की, अ, उसी टेंस का ऑक्सिलरी वर्ब लगा करके फिर पूरे के पूरे रूल जैसे जैसे हमने फॉलो किए हैं वही रूल इसमें भी है, इसमें भी कोई चेंजिंग नहीं है। तो इसमें क्या हो जाएगा, कैन पैसिव बना रही हूँ मैं, इसका स्ट्रक्चर नहीं दी हुई, स्ट्रक्चर आपको इस, इसके अकॉर्डिंग समझ में आ जाएगा। तो can this box, can this box be, अब can this box be lifted, lifted by, by you, ठीक, इस तरह से हो गया। Can this box be lifted by you. Structure बनाना चाहेंगे तो बहुत ही सिंपल है, यानी कि हम मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब्स करेंगे। यदि स्ट्रक्चर आपको बनाना है तो यहाँ पे मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब्स का, मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब्स प्लस क्या करेंगे, वही subject to object, to object plus be plus M V का third form plus by plus subject to object, to object and question mark, and question mark. तो ये पार्ट आपको समझ में आ गया होगा। कौन सा पार्ट आपको समझ में आया है? ऐसे मॉडल वर्ब्स जो प्रेजेंट और फ्यूचर में यूज किए जाते हैं उनका पैसिव, अफर्मेटिव, निगेटिव और इंट्रोगेटिव का कैसे बनाया जाता है, इसको यहाँ तक आप समझ लेंगे और पेन कॉपी में लिख लेंगे। अब चलते हैं हम पास्ट मॉडल, जो जिनका यूज, ऐसे मॉडल जिनका पास्ट में यूज किया जाता है उनका भी अफर्मेटिव, निगेटिव और इंट्रोगेटिव बता देते हैं। हाँ तो बच्चों चलिए अब देखते हैं Passive voice for past modals, जो मॉडल पास्ट टेंस में यूज की जाती हैं, उन, जिन मॉडल्स का यूज मीन्स जिन मॉडल्स का यूज पास्ट के रूप में किया जाता है, उनका पैसिव बनाने के लिए हमें क्या करना है। तो आप जानते हैं कि यदि उनका एक्टिव रहेगा तो उसमें पास्ट मॉडल जरूर लगी रही रहेगी। जब वो लगी रहेंगी और उनको हमें बनाना है पैसिव, तो पैसिव सबसे पहले ये जान लेते हैं कि किन किन क्रियाओं का, किन किन मॉडल वर्ब्स का हम पास्ट के रूप में यूज करते हैं। तो सबसे पहले हमारा है might have, may have, should have, ought have and must have, and must have. इसी तरह से हम बहुत सारी और मॉडल ऑक्सिलरीज का यूज पास्ट के रूप में करते हैं। अब हमें जानना है यहाँ पे उनके कॉन्सेप्ट को, वो कॉन्सेप्ट हमें क्या बताता है। तो स्ट्रक्चर जान लेंगे। पैसिव का स्ट्रक्चर है कि वही जो हमारा चला आ रहा है रोल कॉन्सेप्ट कि ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाएंगे, फिर जो उसमें ऑक्सिलरी वर्ब्स मॉडल के रूप में लगा रहेगा उसको अप्लाई करेंगे, प्लस उसके साथ में हम बीन लगाएंगे, B double E N, been का यूज करेंगे। फिर मेन वर्ब जो उसमें वर्ब होगा वो थर्ड फॉर्म में और बाई और वही सब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट बनाना। सेंटेंस देख लेंगे। He must have passed the exam, he must have passed the exam. अब इसे हमें बनाना है पैसिव में। एक्टिव दिया हुआ है, हमें इसे अब passive voice में परिवर्तित करना है, तो इसके अकॉर्डिंग हम चलते हैं। तो सबसे पहले हमने लिया द एग्जाम, द एग्जाम, इसमें कौन सा मॉडल वर्ब लगा है, मस्ट हैव, है ना। तो मस्ट हैव, मस्ट हैव, अब एक्स्ट्रा क्या आ गया हमारा, been. Must have been, main verb कौन सा है, पास्ट में है, पास्ट बाय किसके द्वारा, ही का हिम। ओके, ये समझ में आ गया आपको, ठीक। हमने क्या किया इसमें कि इसमें मस्ट हैव ऑलरेडी लगा था, उसके साथ में हमने बीन को बीन लगाया और मेन वर्ब थर्ड फॉर्म में है, ऑलरेडी रहनी है। इतना ही चेंजिंग करना है हमें, सिर्फ इतना चेंज करना है। और जो कॉन्सेप्ट हम शुरू से आज सात आठ नौ वीडियो जो बना दिए हैं, जो जैसा रूल हम बताए, बताते आए हैं सेम का सेम वही है। एक और देख लेते हैं, एक यहाँ मस्ट हैव है, एक शुड हैव का। इन सब का यूज आप अपने से कर लीजिएगा। ये जितने भी हैं माइट है, मे है, वैसे सेंटेंसेस ले करके इनका यूज आप अपने से करके प्रैक्टिस करते रहिएगा। तो अब I should have started a job, I should have started a job, तो इसके लिए हमें अब क्या करना है, इसका जब हम passive voice बनाएंगे, a job, a job should have, should have, अब एक्स्ट्रा क्या लगाना, बीन, बीन, अब स्टार्टेड, started by I का मी। वेरी सिंपल। तो ये भी आपको समझ में आ गया होगा। ठीक, ये हुआ कौन सा अफर्मेटिव सेंटेंस का। ये अफर्मेटिव सेंटेंस का पास्ट, जो ऐसे मॉडल जो पास्ट टेंस में यूज किए जाते हैं बट अफर्मेटिव सेंटेंस में। अब इसका निगेटिव बता देते हैं और इंट्रोगेटिव। तो एक एक सेंटेंस से हम इन्हीं का बता देते हैं। इसी सेंटेंस में आपको हम इंट्रो, पहले निगेटिव बता देते हैं। तो निगेटिव के लिए <clears throat> he must not have passed the exam. ठीक, सेंटेंस ही चेंज कर देते हैं, इसका ले लेते हैं he should, should not have, should not have started a job. ठीक, अब ऐसा सेंटेंस आएगा आपका, नेगेटिव आएगा तो नेगेटिव ही रहेगा। यदि आपको नेगेटिव में चेंज करना होगा तो उसका एक्टिव भी नेगेटिव में ही रहेगा। तो अब इसके लिए वही सेम का सेम लगाना है आपको यहाँ पे, यानी कि जो आपका पास्ट मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब्स है, यहाँ पे पास्ट मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब दो दे रहे हैं, यानी कि माइट नॉट हैव, यहाँ पे जो भी आएगा यहाँ पे नॉट लग जाएगा। ठीक, यहाँ पे नॉट लगेगा, जैसे इसमें लगा हुआ है, ये देखिए लगा हुआ है, ये नॉट लगा हुआ है। हमें कुछ नहीं करना है, बस इसी के आगे बीन को बढ़ा देना है। तो इसका जो हमारा पैसिव बन रहा है निगेटिव सेंटेंस का, this sentence is negative sentence. तो a job, a job should not, should not have been. देखना आपको है इसमें एक्स्ट्रा क्या पैसिव में लग रहा है। शुड नॉट हैव ऑलरेडी लगा है, should, should not have already लगा है, एक्स्ट्रा आपका बीन आ जाता है। Started, started by him, by ही का हिम। ठीक, ये हो गया, ये ऐसा हो गया आपका। ठीक, तो ये आपको भी समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं, आपको हम बता देते हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंस के लिए। ये निगेटिव था, इंटरोगेटिव के लिए, इंट्रोगेटिव में आपका सेंटेंस ले लेते हैं, should he have, should he have started a job, क्या उसे कार्य शुरू करना चाहिए था। ठीक, अब हमें बनाना इसका क्या, पैसिव बनाना है, इसका पैसिव बनाना है। तो पैसिव के लिए भी वही रूल हमारा रहेगा, शुड को पहले करेंगे, शुड अपने स्थान पर रहेगा, should a job, Should a job have been have been started started by he का हिम। ठीक, तो आपको क्या करना है, सिर्फ यदि आपको टेंस बन रहे हैं, टेंस के सारे रूल बन रहे हैं, अफर्मेटिव, निगेटिव, इंट्रोगेटिव, इंट्रोनिगेटिव, इस तरह के जो आपके रूल बन रहे हैं, और आपने शुरुआती दौर में पूरे के पूरे वॉइस यदि पढ़े होंगे, यदि नहीं भी पढ़े हैं तो हमारे लास्ट वीडियोस को जाकर के स्टार्टिंग से शुरू करिएंगे तो आपको पूरा ये समझ में आ जाएगा। तो आपका, आपके सामने जो था मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब्स का प्रेजेंट टेंस और फ्यूचर में जिनका यूज किया जाता है उनका अफर्मेटिव, निगेटिव और इंट्रोगेटिव, और पास्ट मॉडल्स का भी अफर्मेटिव, निगेटिव और इंट्रोगेटिव इस वीडियो में बताया गया। आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आने वाला है और अच्छी तरह से समझ भी जाएंगे, अच्छी तरह से समझ जाएंगे। तो इस तरह से आपके मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब्स का passive voice ख़त्म होता है। और ये यदि अंत तक आ करके देखे हैं आप हमारा ये वीडियो, तो मैं आपका तहे दिल से बहुत बहुत आभारी हूँ, क्योंकि मेरा मतलब है ज्ञान देना। आप, आप ज्ञान ले रहे हैं तो मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ। For watching this video, thank you so much.